मैं आपका होस्ट दोस्त मिस्टर जलिनदरा आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर जलिनदरा व्लोग्स चैनल में स्वागत है। आज हम जानेंगे एतिहासिक व अनोखा शिवलिंग मालेश्वर महादेव मंदिर खूबसूरत पहाडों के बीच बसा अनोखा शिवलिंग सूर्य के हिसाब से हर छे महीने में बदलता है दिशा। मालेश्वर महादेव मंदिर अपने एतिहासिक कला संस्कृती के साथ अनोखे मंदिरों के लिए भी विश्वविख्यात है डॉक यह मंदिर राजधानी जैपुर के पास अरावली परवत शिंखला के बीच बसे सामोध स्थित महार कला गाउ में है इसी गाउ में हुई थी करन अर्जुन मूवी की शूटिंग और बहुत से सिरियल वं मूविच की शूटिंग के लिए महर कला वसामोध हमेशा से ही फिल्मकारों की पहली पसंदीदा जगह रहा है प्राकृतिक जर्नों से युप्त मनोरम स्थल पर है मंदिर प्रकृति की गोद में बसा यह स्थान मनोरम स्थान जैपुर से लगभग 40 किलोमेटर दूर है विक्रम संबत 1101 काल के इस मंदिर में स्वयंभूलिंग विराजमान है जहां बारिश में बहते प्राकृतिक जर्ने पानी के कुंड आसपास पौरानिक मानव सभ्यता संस्कृती की कहानी कहते अति प्राचीन खंडहर इस थान की प्राचीनता को दर्शाते हैं बारिश के दिनों में रोज गोठ होती है इस मंदिर में अनूठा शिवलिंग है जो हर छे महीने में सूरच के हिसाब से अपनी दिशा बदलता है यह एतिहासिक शिवलिंग सैकरों वर्ष पुराना है मालेशवर महादेव मंदिर में विराजमान यह शिवलिंग हर 6 माह में सूर्य के हिसाब से दिशा में जुग जाता है सूर्य हर साल 6 महीने में उत्तरायन और दक्षिनायन दिशा की ओर अग्रसर होता रहता है उसी तरह यह शिवलिंग भी सूर्य की दिशा में जुब जाता है अपने इस चमतकार के कारण यह देश का अनूठा शिव मंदिर है ऐसे पड़ा मालेश्वर महादेव मंदिर का एतिहासित नाम मंदिर के पुजारी के मुताबिक बर्तमान में महारकला गाम पौरानिक काल में महाबली राजा सहसरबाहु की माहिश्मती नगरी का हिस्सा हुआ करता था इसी कारण इस मंदिर का नाम मालेश्वर महादेव मंदिर पड़ा उन्होंने बताया कि विक्रम समवत 1101 काल के इस मंदिर में स्वयम भूलिंग विराजमान है पहाडियों से घिरे इस धार्मिक स्थल पर प्रकृती भी जमकर महरबान है बारिश में मंदिर के आसपास प्राकृतिक जरने बहने लगते हैं जो यहां की छटा को और भी मनमोहफ बना देते हैं आकरांता मुझलों ने कर दिया था मंदिर को नश्ट इस मंदिर की सेवा पूजा करते आय महंत के अनुसार मुगलकाल में इस मंदिर को नश्ट कर दिया गया था मंदिर में उस जमाने में तोड़ी गई शिषया पर लक्ष्मी जी के साथ विराजमान भगवान विश्नु जी की खंडित मूर्ती आज भी यहां मौजूद है कालांतर में मंदिर का जीन उधार कर इस पर गुम्बद वशिखर का निर्मान करवाया गया खूबसूरत पहाडों के बीच बसा अनोखा शिवलिंग मालेश्वर महादेग मंदिर के दर्शन वा मन की शांती वा प्राकृतिक जर्नों के आननत मनोरम स्थानों को देखने के लिए अवश्य आना चाहिए यहां आकर मन को एक अलग शांती की अनुभुती मिलती है